Hello student, welcome back to my channel computer से गीता। तो आज आपका MOCK TEST है 62 है, इससे पहले आपके 61 हो चुके हैं, जो आपका टी TGT 2023 का ये MOCK TEST चल रहा है। डेली आपकी MOCK TEST चलता है डेली 2 पी एम। अगर बाई चांस किसी स्टूडेंट ने ज्वाइन नहीं किया है तो इसको आप ज़रूर ज्वाइन करिएगा, आपकी बहुत अच्छी सी प्रैक्टिस हो जाएगी और बहुत अच्छा सा आपका रिवीजन हो जाएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं 125 एमसीक्यू के साथ। तो क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1 है, अपने समलिंगी प्रेम के अवैध तस्वीरों के लिए जाने माने कलाकार हैं तो वो कौन है? ऑप्शन है रविंद्र रेड्डी है, जामिनी राय, जामिनी राय है, भूपेन खक्कर या फिर एस एच रजा। तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा। तो बिल्कुल सभी ने बहुत अच्छा आंसर दिया है, तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर है भूपेन खक्कर इस राइट आंसर। ठीक है, तो यहाँ पे समलिंगी अवै प्रेम के अवैध तस्वीरों के लिए जाने माने जो कलाकार हैं वो कौन है? याद रखिएगा भूपेन खक्कर है। क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ बढ़ते हैं। चित्रकला का कौन सा स्कूल राजस्थान का है? तो यहाँ पर ऑप्शन है कुल्लू है, मालवा है, बूंदी है या फिर मंडी है। तो बताइएगा चित्रकला का कौन सा स्कूल राजस्थान का है? तो सभी लोग जानते हैं कि जो राजस्थान का एक ही यहाँ पर दिख रहा है जिसका नाम क्या है, बूंदी शैली। क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है कि सबसे विशालकाय शिलाकट मंदिर भारत में है तो वो कौन सा है? महाबलीपुरम, एलोरा, एलिफेंटा या फिर कोणार्क। तो सभी लोग जानते हैं इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर थर्ड का भी राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? शिला जो विशालकाय रॉक विशालकाय शिलाकट मंदिर जो है वो कौन सा है? तो बिल्कुल यहाँ पर एलोरा राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय संविधान का मूल ग्रंथ किसने सज्जित किया? तो बताइएगा भारतीय संविधान का मूल ग्रंथ किसने सज्जित किया है? अवनींद्रनाथ टैगोर है, असित कुमार हल्दर हैं, चिदनाथ मजूमदार हैं या फिर नंदलाल बोस। तो बिल्कुल यहाँ पे इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? नंदलाल बोस इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत माता विवादित चित्र किसने चित्रित किया है? ऑप्शन है रविन्द्रनाथ टैगोर, बेंद्रे, एम एफ हुसैन या फिर नंदलाल बोस। तो सभी लोग जानते हैं कि जो भारत माता का विवादित चित्र जो चित्रित किया है वो किसने किया है? तो बिल्कुल यहाँ पर एम एफ हुसैन हो जाएँगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ बढ़ते हैं। राजपूत शैली किसका सम्मिलित नाम है? रा, राजस्थानी, मुगल, अपभ्रंश, किशनगढ़, राजस्थानी पहाड़ी या फिर जयपुर ईरानी। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर राजस्थानी और पहाड़ी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा है? राजपूत शैली है तो कौन सा हो जाएगा? राजस्थानी और पहाड़ी इसका जो सम्मिलित नाम है, तो इसका हो जाएगा राजस्थानी और पहाड़ी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर है सेवन है, किशनगढ़ के कवि कलाकार, कला मर्मज्ञ शासक का नाम है? तो सभी लोग ऐसे ही क्वेश्चन देख के ही आंसर दे दिए, सभी लोग ने दे दिए होंगे। तो बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? सावंत सिंह, किशनगढ़ सावंत सिंह, ये हो जाएंगे आपके संसार चंद कांगड़ा। ठीक है, तो ये याद रखिए, कंफ्यूज मत होइएगा। क्वेश्चन नंबर है एट नंबर, निम्नलिखित में से एक प्रसिद्ध कला इतिहासकार है तो वो कौन है? क्षितिंद्रनाथ मजूमदार, असित कुमार हल्दर, नंदलाल बोस या फिर यशोधरा डालमिया। तो बताइएगा इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा जो एक कला इतिहासकार हैं? तो बिल्कुल यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? यशोधरा डालमिया हो जाएंगे, जो एक क्या है, कला इतिहासकार हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ते हैं। लखनऊ आर्ट कॉलेज के प्रिंसिपल थे तो वो कौन थे? ऑप्शन है अवनींद्रनाथ टैगोर, क्षितिंद्रनाथ मजूमदार, असित कुमार हल्दर या फिर राम कुमार। तो सभी लोग जानते हैं कि जो लखनऊ आर्ट कॉलेज के जो प्रिंसिपल हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। ठीक है, तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? असित कुमार हल्दर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर बढ़ते हैं टेन की तरफ। देवी प्रसाद राय चौधरी कहाँ के प्रिंसिपल नियुक्त किए गए? तो बताइएगा देवी प्रसाद राय चौधरी कहाँ के प्रिंसिपल नियुक्त किए गए? Calcutta art school, Madras art school, Lucknow art school या फिर जयपुर आर्ट स्कूल। तो बिल्कुल यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर मद्रास आर्ट स्कूल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ बढ़ते हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर के चित्र किस प्रकार के हैं? तो रविंद्रनाथ टैगोर के चित्र किस प्रकार के हैं? तो बंगाल पुनर्जागरण शैली के हैं, आधुनिक विमूर्त शैली है, प्राचीन शास्त्रीय शैली है या फिर यूरोपीय शास्त्रीय शैली है। तो सभी लोग जानते हैं कि रविंद्रनाथ टैगोर के तो बंगाल पुनर्जागरण तो, तो बिल्कुल भी नहीं होगा, आधुनिक विमूर्त शैली के हैं। रविंद्रनाथ टैगोर के चित्र किस टाइप के हैं? आधुनिक विमूर्त शैली के हैं। प्राचीन शास्त्रीय भी नहीं, यूरोपीय शास्त्रीय भी नहीं, तो आधुनिक विमूर्त शैली के हो जाएंगे। तो इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बात करते हैं ट्वेल्व नंबर आ गया है। तो ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि नंदलाल बोस का जन्म कहाँ हुआ है? तो नंदलाल बोस का तो सभी लोग जन्म जानते हैं, तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर बिहार इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि इनमें कौन असंबद्ध है? तो कौन ऐसा है जो और लोगों से असंबद्ध है? मंसूर, मनोहर, बीजात या फिर मिस्किन। तो सभी लोग जानते हैं किसका जो है वो हो जाएगा, इनमें से कौन असंबद्ध, जो बीजात हो जाएगा। बीजात है तो कहाँ का वो कलाकार है बीजात? ये आपको बताना है कि जो मंसूर है, मनोहर है, सब अपने अलग-अलग हैं, ये कालीन से कोई मतलब नहीं है। इनका जो है किससे मतलब है? सब्जेक्ट से मतलब है। यहाँ पे जो असंबंध है सब्जेक्ट से मतलब है, और ये आपको बताना है कि सब्जेक्ट से अगर भिन्न है तो बीजात इन सबसे क्यों भिन्न है, ये आपको बताना है। ठीक है, तो चलिए, तो अब हम बढ़ते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। पोप जूलियस द्वितीय के मकबरे के लिए माइकल एंजेलो का मोसेस किस माध्यम में बना है? तो बताइएगा, क्वेश्चन इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन कह रहा है कि पोप जूलियस द्वितीय के जो मकबरे के लिए माइकल एंजेलो का जो मोसेस किस माध्यम में बना है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर ऑप्शन है आपके, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, फ्रेस्को है, तैल तैल चित्रफलक है, प्लास्टर ऑफ पेरिस है या फिर संगमरमर है। तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर याद रखिएगा माइकल एंजेलो का जो मोसेस किस माध्यम में बना है, तो बिल्कुल यहाँ पर संगमरमर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। 15 कह रहा है कि शैलेंद्र नाथ डे जो है इनका जन्म कहाँ हुआ है? ऑप्शन है आपके दिल्ली में, मुंबई में, अहिंगल में या फिर इलाहाबाद में, यानी कि प्रयागराज में। तो सभी लोग जानते हैं जो शैलेंद्र नाथ डे का जन्म हुआ है तो बिल्कुल यहाँ पर इलाहाबाद मतलब प्रयागराज। क्वेश्चन नंबर है 16 है, 16 की तरफ चलते हैं। किस चित्रकार ने बाघ अजंता जोगीमारा के भित्ति चित्रों की प्रतिलिपियां तैयार करी? तो बताइएगा इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो सभी लोग जानते हैं कि जो बाघ अजंता और जोगीमारा तीनों की ही कलाकृति जो बनाने वाले, मतलब जो प्रतिकृति बनाने वाले जो कलाकार हैं वो कौन हो जाएंगे? तो बिल्कुल यहाँ पर असित कुमार हल्दर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर है, बढ़ते हैं सेवेंटी नंबर सेवनटीन है, मुगल शैली के प्रसिद्ध लघु चित्र जहांगीर मैडोना का चित्र लिए हुए जो कौन से संग्रहालय में है? राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है। इसके चित्रकार कौन है? तो यहाँ पे इसके चित्रकार कौन हो जाएंगे? जहांगीर मैडोना का चित्र लिए हुए तो कौन हो जाएंगे? याद रखिएगा अबुल हसन है। इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? अबुल हसन है। तो अबुल हसन ने यहाँ पे जो चित्र बनाया है जहांगीर मैडोना का चित्र लिए हुए। क्वेश्चन नंबर 18 है बर्थ। बर्थ जो है किसका चित्र है? एम एफ हुसैन का है, बेंद्रे का है, एफ एन सूजा का है या फिर जी एन टैगोर का है। तो सभी लोग जानते हैं जो बर्थ है वो किसका चित्र हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर एफ एन सूजा का हो जाएगा। किसका हो जाएगा? एफ एन सूजा का हो जाएगा बर्थ जो चित्र है। क्वेश्चन नंबर है 19 है progressive artist group. Progressive artist group जो है इसके कलाकार की आपको पहचान करनी है कि इससे कौन संबंधित है पैक ग्रुप से। तैयब मेहता है, हैबर है, गुलाम मोहम्मद शेख है या फिर गायतोंडे हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के जो कलाकार हैं वो कौन हो जाएंगे? तो बिल्कुल यहाँ पर गायतोंडे हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर है 20 है कि किस कलाकार ने the Lords the Lord's red horse the Lord's red horse जो है उसको चित्रित किया था, साथ ही ब्लू राइडर समूह का संस्थापक भी था।
मतलब संस्थापक सदस्य भी था। तो कौन है ऐसा कलाकार जो the large red horses को चित्रित किया है, साथ साथ में ब्लू राइडर के समूह का संस्थापक सदस्य भी था? तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? फ्रांज मार्क हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? फ्रांज मार्क हो जाएंगे। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, सांची कला किस पर की जाती है? तो कागज पर, भूमि पर, कलसे पर या फिर कपड़े पर। तो इसका जो राइट आंसर है वो किस पर की जाती है? तो बिल्कुल सांझी भूमि पर की जाती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, भारतीय आधुनिक चित्रकला का इतिहास प्रारंभ होता है या आरंभ होता है तो वो कहाँ से होता है, ये आपको बताना है। तो बताइएगा कि भारतीय आधुनिक चित्रकला का इतिहास आरंभ होता है तो बिल्कुल यहाँ से हो जाएगा आपका बंगाल स्कूल से हो जाएगा। कहाँ से हो जाएगा? बंगाल स्कूल से हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, हरिपुरा पैनल की विषय वस्तु बताइए। तो हरिपुरा पैनल की विषय वस्तु बतानी है। ऑप्शन है भारतीय ग्राम्य जीवन, पौराणिक कथाएं, रामायण या फिर महाभारत। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल सभी लोग जानते हैं भारतीय ग्राम्य जीवन हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? भारतीय ग्राम्य जीवन इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फोर, यूनिकॉर्न छवि हमें मिलती है। तो यूनिकॉर्न जो छवि हमें देखने को मिलती है वो कहाँ से मिलती है? सिंधु घाटी की मोहरों पर, सिंधु घाटी की मूर्तियों पर, सिंधु घाटी के मृदभांडों पर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सभी लोग जानते हैं जो यूनिकॉर्न की छवि देखने को मिलती है वो सिंधु घाटी की मोहर पर देखने को मिलती है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, आधुनिक शिल्प शिक्षा जो 1972 में ये लिखा गया है, इसके पुस्तक के लेखक कौन है? तो बताइएगा आधुनिक शिल्प शिक्षा के पुस्तक के लेखक कौन है? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? विनोद बिहारी मुखर्जी। कौन हो जाएंगे? विनोद बिहारी मुखर्जी हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की तरफ बढ़ते हैं, किस कलाकार को ललित कला अकादमी ने उन्नीस सौ चौवन में एनिमेंट एनी सॉरी एमिनेंट आर्टिस्ट घोषित कर दिया? तो ये आपको बताना है कि चित्रकार को ललित कला अकादमी ने 1954 में एमिनेंट आर्टिस्ट घोषित कर दिया है, तो कौन से कलाकार को घोषित कर दिया है? ऑप्शन है आपके रामकुमार पिकासो रजा या फिर एम एफ हुसैन। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर एम एफ हुसैन हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? एम एफ हुसैन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर क्वेश्चन भी देख सकते हैं, ठीक है। तो इसको समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की बात करते हैं, कपड़े पर चित्रित चित्रकला का मुख्य स्थल है तो वो कौन सा है? जोधपुर, जयपुर, उदयपुर या फिर कोटा। तो यहाँ पर देखो कपड़े पर बात करी है तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर उदयपुर हो जाएगा, यानी कि राजस्थान जो है उदयपुर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर उदयपुर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी एट। ट्वेंटी एट है कि अजंता चित्रों का मूल विषय क्या है, ये आपको बताना है। तो बताइएगा इसका राइट आंसर।
अजंता के चित्रों का मूल विषय क्या है, ये आपको बताना है। तो बताइएगा इसका राइट आंसर कौन सा है, राम कथा, कृष्ण लीला, बुद्ध चरित्र या फिर शिव कथा। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, बुद्ध चरित्र हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, जैन चित्रकला कहलाती है तो वो कौन सी कहलाती है, भित्ति चित्र, पोथी चित्र, लघु चित्र या फिर पट चित्र। तो यहाँ पे सभी लोग जानते हैं जो जैन चित्रकला कहलाती है वो कैसी कहलाती है, तो बिल्कुल यहाँ पर हो जाएगा लघु चित्र हो जाएगा। ठीक है, तो जैन चित्रकला क्या कहलाती है, लघु चित्र कहलाती है। आप लोगों के मन में सोच रहे होंगे कि हाँ पोथी चित्र है तो पोथियों पे तो बनती थी, अब इसे पोथी चित्रण क्यों नहीं कहते हैं, क्योंकि जैन चित्रकला जो थी उस पर अलग से भी कागज पर भी चित्र बनाए हैं, तो यहाँ पर इसीलिए क्या आ जाएगा, लघु चित्र, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। पोथी तक यहाँ पर बनी थी, जैसे कि अकबर में है पोथी पर बनी थी, पोथी ग्रंथ होते हैं उस पर बनी थी, तो इसलिए है। तो यहाँ पर जितने भी बने थे मिनिएचर पेंटिंग बनना स्टार्ट हो गए थे, यहाँ पर पाल शैली से ही स्टार्ट हो गए थे। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे, देखो मुगल में भी बने हैं, ये तो आपको पता ही है। क्वेश्चन नंबर है थर्टी, थर्टी कह रहा है कि पाल पोथी चित्रों का विषय क्या था, तो यहाँ पर आपको बताना है इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो बुद्ध के जीवन चरित्र का हो जाएगा। देखो आपको ये तो पता है, आसान क्वेश्चन है। देखो इस बार इस वाले क्वेश्चन को मैं एक बार क्लियर और कर देती हूँ। देखो यहाँ पर जो जैन चित्रकला है, जैन चित्रकला जो है यहाँ पर पोथी के अलावा भी आपके जो चित्र बने हैं वो पोथी के अलावा भी बने हैं, जो यहाँ पर बने हैं पोथी के अलावा बने हैं, इसीलिए यहाँ पर इसका लघु चित्र हो जाएगा। पोथी चित्र यहाँ पर बने हैं तो यहाँ पर अगर पाल शैली आता है तो यहाँ पर पोथी चित्र हो जाएगा, यहाँ पर पाल शैली का हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जितने भी बने थे वो सब के सब किस पर बनते थे, पाल शैली में ताड़ पत्र पर बनते थे। ठीक है, तो यहाँ पर जो जैन शैली में है वो सबसे पहले कागज पर बनना शुरू हुआ। जब कागज पर बनना शुरू हुआ तो यहाँ पर अलग से भी चित्र बनने गए, मिनीचर पेंटिंग बनना स्टार्ट हो गई थी, तो इसीलिए यहाँ पर लघु चित्र इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है थर्टी है, ये बता ही दिया है बुद्ध के चर, ये तो आसान भी है, तो बुद्ध का चर, जीवन चरित्र। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है कि विश्व प्रसिद्ध, विश्व प्रसिद्ध जो है क्या है, विश्व प्रसिद्ध चित्र जो है मार्टी फॉन्टेन की स्मृति किसका है, तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा। ऑप्शन है आपके कुर्बे, मोने, कामिल कोरो या फिर देगा। तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, मार्टी फॉन्टेन की स्मृति हो जाएँगी, कामिल कोरो की हो जाएँगी। किसकी हो जाएँगी, कामिल कोरो की हो जाएँगी। याद रखिएगा मोस्ट इंपोर्टेंट है ये क्वेश्चन, तो याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर है thirty two, AD ninety group का प्रसिद्ध मास्टर प्रिंट मेकर कौन था, हेमंत शाह जी, एम शेख, ज्योति भट्ट या फिर जे राम पटेल। तो सभी लोग जानते हैं जो ग्रुप एडी नाइनटी ग्रुप का जो प्रसिद्ध मास्टर प्रिंट मेकर है वो कौन हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर हो जाएगा ज्योति भट्टो हो जाएँगे। ठीक है, ज्योति भट्टो हो जाएँगे। क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर थर्टी थ्री, थर्टी थ्री कह रहा है यहाँ पर बारह मासा चित्रों में पाया जाता है ऋतुओं का चित्रण, राग रागनी या फिर कृष्ण लीला या फिर ग्राम्य जीवन। तो सभी लोग जानते हैं जब बारह मासा की बात आ गई है, यानी कि बारह महीनों की बात आ गई है, तो किससे संबंधित होगा? ऋतुओं के चित्रण से होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है कि इनमें से कौन बंगाल का, बंगाल शैली का चित्रकार नहीं है? तो यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे, तो यहाँ पर कौन दिख रहा है, तो जल्दी से फटाफट आंसर बताइएगा। तो बहुत लोगों ने बिल्कुल देखते ही आंसर दे दिया होगा, तो कौन है? तो बिल्कुल यहाँ पर ईश्वरी प्रसाद हैं। तो ईश्वरी प्रसाद कहाँ के कलाकार हो जाएंगे बताइएगा। और इवन ये भी बताइएगा कि कामियो कोरो कहाँ के कलाकार हैं। उस दिन भी मैंने आप लोगों से पूछा था, तो यहाँ पर इसलिए बार बार पूछती हूँ कि ताकि आप लोग का बहुत अच्छे से रिवीजन हो जाए, क्योंकि आप लोग को बता देते हैं, आप लोग करते रहते हैं, तो ये चीज़ दिखता है ना कि कितने बच्चे उस पर ध्यान देते हैं। अगर मान लो बाई चांस कोई स्टूडेंट इसका आंसर लिख कर भेज रहा है तो उस पर ध्यान भी दिया करो कि बहुत सारे स्टूडेंट उसको रिप्लाई भी करते हैं, तो उस पर ध्यान दिया करो, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, यहाँ पे कांगड़ा चित्रकला का दूसरा नाम क्या है, तो वो कौन सा नाम है ये आपको बताना है। तो बताइएगा इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा। तो कांगड़ा चित्रकला का जो दूसरा नाम है, तो गढ़वाल तो होगा नहीं, ये तो है ही नहीं, राजस्थानी है नहीं, तो बिल्कुल यहाँ पर पहाड़ी चित्रकला हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स कह रहा है कि चित्र, कांगड़ा चित्रकला पर किस शैली का प्रभाव पड़ा, राजस्थानी, मुगल या फिर जैन या फिर कश्मीरी। तो सभी लोग जानते हैं उसका राइट आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर मुगल इसका राइट आंसर हो जाएगा। कांगड़ा चित्रकला पर यहाँ पर किस शैली का प्रभाव पड़ा है, तो याद रखिएगा मुगल का प्रभाव पड़ा है, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। अब हम बढ़ते हैं question number thirty seven. Thirty seven कह रहा है कि एस कुलकर्णी की कला में पाए जाते हैं, वो क्या पाए जाते हैं, ये आपको बताना है। तो बताइएगा प्राकृतिक दृश्य पाए जाते हैं, प्रकृति जीवन के दृश्य, और साथ साथ देखो यहाँ पे इस टाइप से क्वेश्चन आते हैं कि कलाकारों का विषय पूछ लेंगे, कोई भी चित्र होगा उसका माध्यम पूछ लेंगे, कोई भी कलाकार है उसकी विशेषताएं पूछ लेंगे। बहुत बार एग्जाम में ये सब आता है, तो आप उसको बहुत अच्छे से ये सब याद करिएगा, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि एस कुलकर्णी में जो पाए जाते हैं, तो सभी लोग पता है ग्राम्य जीवन के दृश्य पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, कंपनी शैली के भारतीय केंद्रों में प्रसिद्ध है। तो कंपनी शैली के भारतीय केंद्रों में प्रसिद्ध है, तो वो कौन सा प्रसिद्ध है, मुर्शिदाबाद, कलकत्ता, पटना या फिर दिल्ली। तो बिल्कुल यहाँ पे सभी लोग जानते हैं कि कंपनी शैली के भारतीय केंद्रों में जो प्रसिद्ध है वो हो जाएगा पटना हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, किस भारतीय कलाकार की चित्रों की प्रतिलिपि अधिकांश घरों में पाई जाती है, तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा। तो बिल्कुल यहाँ पर राजा रवि वर्मा हो जाएंगे। अगर ऑप्शन भी ना दे तब भी आप लोग राइट आंसर कर लेंगे। हम बात, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी की तरफ बढ़ते हैं। डीपी राय चौधरी की रे सर्वप्रथम प्रतिमा का शीर्षक था, तो my father, ध्वंस देवता, स्नान के बाद या फिर श्रम की विजय विजय। तो बिल्कुल यहाँ पे इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, डीपी राय चौधरी का सर्वप्रथम प्रतिमा का शीर्षक क्या है? प्रतिमा का शीर्षक पूछ रहा है तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? स्नान के बाद इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है? कौन सा हो जाएगा? स्नान के बाद। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है कि पिकासो का से विख्यात जो सुविख्यात जो चित्र है ग्वेर्निका किस शैली का है? तो अधियथार्थवाद, घनवादी या फिर अभिव्यंजनावादी, तो तीनों। तो यहाँ पर जो फोर्टी वन क्वेश्चन है तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर तीनों हो जाएगा, क्योंकि ये जो पिकासो एक ऐसे कलाकार थे जिन्होंने अति यथार्थवाद में भी काम किया है, घनवादी में भी काम किया है, अभिव्यंजनावादी में भी काम किया है। तो यहाँ पर इनकी जो शैली हो जाती है ना, वो इनकी क्या कहते हैं, जो रहस्य रहस्यवादी हो जाती है, ठीक है। मतलब जो इनकी शैली हो जाती है ना, रहस्यवादी हो जाती है, इसीलिए क्योंकि इन्होंने बहुत सारे इसमें इन्होंने काम भी किया है, ठीक है। तो अब हम बढ़ते हैं यहाँ पर, वैसे प्रमुख रूप से घनवादी के रूप में जाने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, अभिव्यंजनावादी चित्रकला का प्रारंभ हुआ इटली में, जर्मनी में, पेरिस में या फिर फ्रांस में। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो अभिव्यंजन चित्रकला का जो प्रारंभ हुआ है तो बिल्कुल यहाँ पर जर्मनी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं question number forty two, sorry forty three है, प्रागैतिहासिक भारतीय चित्रकला किस सतह पर बनाई गई? तो बताइएगा, लकड़ी के पटों पर, वृक्ष के छालों पर, तालपत्रों पर या फिर चट्टानों पर। तो यहाँ पर प्रागैतिहासिक भारतीय चित्रकला किस सतह पर बनाई गई है? तो याद रखिएगा क्वेश्चन नंबर है फोर्टी थ्री। तो इसका जो राइट आंसर है तो बिल्कुल यहाँ पर इसका चट्टानों पर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर की तरफ बढ़ते हैं। किस प्रसिद्ध चित्रकार ने फिल्में भी बनाई? तो कौन है ऐसे कलाकार? तो बिल्कुल यहाँ पर देखते ही आंसर दे देंगे, एम एफ हुसैन हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर है फोर्टी फाइव। I think मुझे लगता है कि सभी लोग के बहुत अच्छे आपके आंसर आज जाने वाले हैं, क्योंकि आप लोग बहुत अच्छा रिस्पॉन्स भी देते हैं, बहुत अच्छा करते हैं, मुझे बहुत खुशी मिलती है कि आप लोग लगता है बहुत मेहनत कर रहे हैं और मेहनत करने वालों को तो सक्सेस तो मिलना ही चाहिए और मिलेगा ही, ज़रूर मिलेगा, बिल्कुल। हम साथ हैं, हमारा आशीर्वाद साथ है, एकदम सच्चे मन से, जो सच्चे मन से कहती हूँ ना तो सिलेक्शन भी हो जाता है। <laughs> तो बस आप लोग बस जल्दी से सिलेक्शन पाएँ, जल्दी से आगे बढ़ें, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव की चलो बात करते हैं, इनमें से कौन असंबद्ध है? तो K C S Panikkar, Mukul Dey, N S Bendre, Amrita Shergill. और एक भी दिन का आपको टेस्ट सीरीज नहीं छोड़ना है, डेली एकदम अपडेट रहना है। इसीलिए मैं देखो कोई भी फेस्टिवल हो कुछ भी हो, लेकिन मैं आप लोग को हमेशा अपडेट रहती हूँ कि हाँ जितना हो सकता है एग्जाम तक बिल्कुल जुड़ी रहूँगी साथ में। बस आप लोग अगर डेली टारगेट बना के रखेंगे, इतना है कि आप लोग की इतनी अच्छी प्रैक्टिस करा दूंगी कि आप लोग का एक भी क्वेश्चन एग्जाम से कोशिश पूरी करूंगी कि एक भी क्वेश्चन बाहर ना जाए। जितना भी टाइम मिलेगा आपको बहुत अच्छी अच्छी मैटर आपको दे देती जाऊंगी, ठीक है। तो आप लोग परेशान ना होइएगा।
हम्म तो बिल्कुल यहाँ पर इसका कौन हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर मुकुल डे हो जाएँगे। तो मुकुल डे क्यों असंबंध है? ये भी देखो यहाँ पर हमेशा रीजन ज़रूर याद रखना, ये नहीं कि यहाँ की रीजन मतलब याद कर लिया असंबंध है मुकुल डे, ये भी पता होना चाहिए ना कि मुकुल डे क्यों है इन सबसे, ये किस लिए जाने जाते हैं? ये जो कलाकार हैं के सी एस पनिक्कर, बेंद्रे हैं, अमृता शेरगिल है, ये क्यों जाने जाते हैं? और मुकुल डे है तो अलग क्यों है? तो ये तो सभी लोग जानते हैं क्योंकि ये हो जाएंगे छापा कला से हो जाएंगे, एचिंग से हो जाएंगे, और बाकी ये जो पनिक्कर हैं, बेंद्रे हैं, शेरगिल हैं, ये कलाकार हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर है फोर्टी सिक्स है, एक मकान का अंकन परिप्रेक्ष्य के सिद्धांत के अनुसार है, तो वो कौन सा है? क्योंकि यहाँ पर किसकी पूछ रहा है? मकान का अंकन पूछ रहा है, ठीक है, किसका पूछ रहा है? मकान का। तो यहाँ पर एक मकान के परिप्रेक्ष्य के सिद्धांत के अनुसार तो कौन सा मतलब सिद्धांत है जो हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर सभी लोग ने आंसर दिया ही है, तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर है रेखीय रैखिक परिप्रेक्ष्य हो जाएगा। मकान तो ऐसा ही होता है ना, यहाँ पर जो बनाते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों ने पढ़ा होगा, एक मिनट सॉरी गलती हो गया, तो यहाँ पर आप लोगों ने पढ़ा होगा वाई वी ए रेखीय जो होता है सब पढ़ा होगा आप लोग ने, ठीक है। तो ये जो है ये आपका रैखिक परिप्रेक्ष्य होता है, ठीक है। वायवीय वो हो जाएगा जो आपका पूरा एटमॉस्फेयर दिखता है, जिसमें पेड़ पौधे स्काई सब कुछ दिखता है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय सौंदर्य शास्त्र के प्रथम दार्शनिक कौन थे? तो भट्ट लोल्लट, अभिनव गुप्त या फिर भरत या फिर आनंदवर्धन। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर भरत मुनि हो जाएंगे। भारतीय सौंदर्य शास्त्र के प्रथम दार्शनिक भरत मुनि। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, बात्स्यायन रचित कामसूत्र की व्याख्या या टीका की कला के षडंग में उल्लेख किया है तो किसने किया है? कालिदास, बाणभट्ट या फिर यशोधर पंडित। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? आप तीन ही ऑप्शन में से दे दें। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है तो बिल्कुल यहाँ पर यशोधर पंडित हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर है forty nine. Question number forty nine है कि विष्णु धर्मोत्तर पुराण किस से संबंधित है? तो बताइएगा, चित्रकला, मूर्तिकला, नाटक या फिर चित्रकला, मूर्तिकला। तो यहाँ पर विष्णु धर्मोत्तर पुराण की बात आई है तो इसका जो राइट आंसर वो कौन सा हो जाएगा? क्योंकि देखो अगर यहाँ पर मूर्ति कला नहीं होता तो आप लोग चित्रकला पे तो कर सकते हो, क्योंकि चित्र सूत्र की बात आती, क्योंकि यहाँ पर जो है चित्रकला और मूर्ति कला दोनों की ही विष्णु धर्मोत्तर पुराण जो संबंधित है वो बिल्कुल आपका चित्रकला और मूर्ति कला दोनों से ही हो जाएगा इसका संबंध। क्वेश्चन नंबर है फिफ्टी है आपका, फाइनली आप लोग फिफ्टी तक पहुंच चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, तो प्रागैतिहासिक चित्र क्या है बताइएगा? ग्रंथ चित्र, गुहा चित्र, कागज पर बने चित्र या फिर वस्त्र पर बने चित्र। यहाँ तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तो वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर गुहा चित्र हो जाएंगे, क्योंकि प्रागैतिहासिक चित्र की बात पूछा है तो ग्रंथ तो होता ही नहीं था, तो ये तो था ही नहीं, तो यहाँ पर यहाँ पर हो जाएगा गुहा चित्र। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन है, हम्म क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन है, चलो कोई बात नहीं, आप लोग तीन ही ऑप्शन में से आंसर दें।
क्वेश्चन कह रहा है, यहाँ पर 51 है, मैं ब्रह्मांड को थामे हुए हूँ। पेपर मैशी में ये बना हुआ है, संग्रहालय में राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय की नई दिल्ली में है। ये किसकी रचना है? तो यहाँ पर ऑप्शन है, तो धनराज भगत है या फिर शंकु चौधरी है या फिर रामकिंकर बैज हैं। तो ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर धनराज भगत हो जाएंगे। मैं ब्रह्मांड को थामे हुए हूँ, ये किसका हो जाएगा? धनराज भगत का हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है 52, मिथिला चित्रकला पर किसने एक फिल्म है, कौन सी है? नैना जोगिन ने, नैना जोगिन है, ये शीर्षक से बनाया है, तो ये किसने बनाया है? तो यहाँ पर आप तीन ही ऑप्शन में से दे सकते हैं। तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बताइएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन है सत्यजीत रे है, ऋत्विक घटक है या फिर प्रवीण गुप्ता हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो याद रखिएगा इसका जो राइट आंसर है प्रवीण गुप्ता है। मिथिला चित्रकला पर किसने एक फिल्म नैना जोगिन नून नैना जोगिन जो बनाया है 2005 में बनाया है, कौन से शीर्षक से बनाया है? तो मतलब किस सॉरी मतलब जो बनाया है शीर्षक से बनाया है, तो प्रवीण कुमार की, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। तो कौन है यहाँ पे? प्रवीण कुमार हैं, जिन्होंने मिथिला चित्रकला पर नैना जोगिन शीर्षक बनाया। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 53 है, प्रारंभिक नृत्यांगना मूर्ति कहाँ से प्राप्त है? ये तो आप लोगों ने बहुत बार क्वेश्चन कर लिया होगा। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर मोहनजोदड़ो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 54 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 54 है, राजस्थान के जयपुर में पुनर्जागरण पुनर्जागरणकालीन पुनर्जागरण शैली का प्रसिद्ध जो सॉरी आज तो बड़े मिस्टेक हो रही है, तो राजस्थान के जयपुर में पुनर्जागरण शैली का प्रचार किसने किया, ये आपको बताना है। तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बताइएगा शैलेंद्र नाथ डे हैं, शंभुनाथ मिश्र हैं, कृपाल सिंह शेखावत हैं। तो बताइएगा इसका राइट आंसर कौन सा है? यहाँ पे तीन ही ऑप्शन में से आप लोग दे सकते हैं। तो बताइएगा इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? राजस्थान के जयपुर में पुनर्जागरण शैली का प्रचार किसने किया है? तो बिल्कुल यहाँ पर हो जाएगा शैलेंद्र नाथ डे हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? शैलेंद्र नाथ डे हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर है 55, अजंता के समकालीन चित्र कहाँ मिलते हैं? ऑप्शन है बादामी, सित्तनवासल, एलोरा या फिर बाघ। तो यहाँ पर अजंता के जो समकालीन चित्र मिलते हैं वो कहाँ मिलते हैं? तो याद रखिएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर बाघ हो जाएगा। याद रखिएगा अजंता के समकालीन चित्र कहाँ मिलते हैं, तो हो जाएगा यहाँ पर आपका तो इसका राइट आंसर बाघ, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं तो क्वेश्चन नंबर है 56। 56 कह रहा है यहाँ पर निम्नलिखित समकालीन कलाकारों में से बंगाल शैली का प्रभाव किस पर सर्वाधिक रहा? तो कौन सा ऐसा कलाकार है जिस पर बंगाल शैली का सर्वाधिक प्रभाव रहा है? तो यहाँ पर ऑप्शन है राजा रवि वर्मा, बिल्कुल भी नहीं हो सकते, कि एस कुलकर्णी बिल्कुल भी नहीं, ये सब आधुनिक है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिया है तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर असित कुमार हल्दर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 57 है, लघु चित्रधारा के पास बैठी योगिनी को दर्शाया है, तो ये कहाँ दर्शाया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट है ये वाला क्वेश्चन। तो बताइएगा इसका राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? अहमदनगर, गोलकुंडा, बीजापुर या फिर बीदर। तो यहाँ पर जो धारा के पास बैठी योगिनी का जो चित्र दर्शाया गया है वो कहाँ पर? तो बिल्कुल यहाँ पर बीजापुर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 58 की तरफ। असंबद्ध शब्द बताइएगा। तो यहाँ पर रेखा है, वर्ण है, अनुपात है या फिर मूर्ति है। तो असंबद्ध जो शब्द है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर मूर्ति हो जाएगा। तो यहाँ पर ये किससे संबंधित है? ये तीनों के तीनों बताइएगा, तो ये किससे संबंधित है? तो क्वेश्चन नंबर है 59। इस टाइप से बहुत क्वेश्चन आते हैं, असंबद्ध है, किससे सुमेलित नहीं है, कौन सा मैच नहीं कर रहा, ये बहुत अच्छे से क्वेश्चन आते हैं, तो इसको अच्छे से याद करिएगा, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 59। 59 है तो षडंग किससे संबंधित है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं, चित्रकला है, चित्रकला है आपका, मूर्ति कला है, वस्त्र है या फिर स्थापत्य है। तो षडंग तो आप लोग समझते ही होंगे, देखते ही समझ गए होंगे। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पर बिल्कुल आपका 59 का ए हो जाएगा, चित्रकला। षडंग किससे संबंधित हो जाएगा? आपका चित्रकला से संबंधित हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 60 की तरफ बढ़ते हैं। रस सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? तो बताइएगा, अभिनव गुप्त, आनंदवर्धन, सारंगदेव या फिर श्री शंकुक। तो बिल्कुल यहाँ पर ये भी आपने क्वेश्चन देखते ही आंसर लगा दिया होगा। तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर अभिनव गुप्त इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं, देखो फिर से आपको मुझे लगता है कि ऐसा लगता है कि थोड़ी सी स्पीड तेज हो गई है। देखो आप लोग बस ये है क्वेश्चन को उसको देखते रहिएगा, उसको बस ये है कि आप लोग को 125 डेली आपको क्वेश्चन जो मिलेंगे, 125 आपका जो है एमसीक्यू मिलेगा, डेली मिलेगा। आप लोग उसको तो MOCK TEST बिल्कुल भी एक भी स्किप मत करिएगा। या आप लोग के बहुत अच्छे पास अपॉर्चुनिटी है कि आप लोग को डेली एग्जाम तक 125 एमसीक्यू कराए जाएंगे और ऐसा नहीं कि रिपीटेड करा जाएंगे। अभी तक आपको यकीन भी नहीं, कम से कम मैंने आपकी अभी तक तीसरी बुक चल रही है, जो आपकी दो बुक बिल्कुल मैंने ख़त्म कर दी है, आप लोग को पता भी नहीं, दो बुक आप लोग फिनिश कर चुकी हैं, ये तीसरी बुक चल रही है, तीसरी बुक का PRACTICE_SET है तो आप लोग उसका कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका जो भी चल रहा है MOCK TEST जो है आपका, वो आपका कौन सी तीसरी बुक का आ गया है। तो आप उसको बहुत अच्छे से, ज़्यादा से ज़्यादा उसको अच्छे से करिए। मेरे पास बहुत सारी प्रैक्टिस बुक रखे हैं, बहुत सारे रखे हैं, आपको मैं सारे करा दूंगी। ऐसे नहीं है कि बहुत पुराने क्वेश्चंस के, आपके ऑल न्यू क्वेश्चन से करा देंगे। यहाँ पर ऐसे PRACTICE_SET हैं जो आपको यहाँ पर भी नहीं मिलेंगे, ऐसे ऐसे PRACTICE_SET हैं, ठीक है। तो उसको अच्छे से करिएगा। तो अब हम बात करते हैं 61 की बात करते हैं। पहाड़ी चित्रों में किन रंगों का प्रयोग हुआ है? गहरे, हल्के, काले या फिर सफ़ेद।
तो बताइएगा। तो यहाँ पर सभी लोग जानते हैं कि जो पहाड़ी शैली ऐसी थी जहाँ पर कैसे रंगों का प्रयोग हुआ है, गहरे चटक एकदम कंट्रास्ट कलर, ब्राइट कलर एकदम जो यूज करे हैं पहाड़ी चित्रों में, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 62 की तरफ बढ़ते हैं। गीत गोविंद के चित्र किस शैली से बने हैं? तो बताइएगा गीत गोविंद के चित्र किस शैली में बने हैं? मुगल, कांगड़ा, बूंदी या फिर बसोहली? तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो सभी लोग जानते हैं कि गीत गोविंद के चित्र किस शैली में बने हैं, तो बिल्कुल यहाँ पर बसोहली में बने हैं। किसमें बने हैं? बसोहली में बने हैं गीत गोविंद के चित्र। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 63 है, मुगल चित्रों में सर्वश्रेष्ठ छवि किसके समय की है? अकबर, शाहजहां, औरंगजेब या फिर जहांगीर? देखो अब यहाँ पर क्या पूछ रहा है, सर्वश्रेष्ठ छवि, तो आप लोग समझ ही गए होंगे यहाँ पे सर्वश्रेष्ठ छवि की बात कर रहा है, तो बिल्कुल यहाँ पर कौन हो जाएगा? जहांगीर हो जाएगा। अगर छवि का महत्व यहाँ पर किसके समय में मिला है तो अकबर के समय मिला है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर है 64 है, अकबर कालीन चित्रों की क्या विशेषता थी? तो क्या विशेषता थी? यहाँ पर ऑप्शन है दरबारी चित्र, पशु पक्षी चित्र या फिर नायक नायिका चित्र या फिर प्रकृति चित्र। तो यहाँ पे आपको बताना है कि अकबर कालीन चित्रों की क्या विशेषता थी। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर दरबारी चित्र हो जाएंगे। अकबरकालीन चित्रों की क्या विशेषता है? दरबारी चित्र इसका राइट आंसर है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 65। 65 कह रहा है यहाँ पर क्या कह रहा है देखते हैं। 65 कह रहा है कि मुगल चित्रकार का क्या नाम था? तो बसावन है, मौला राम है, राजरी वर्मा है या फिर अमृता शेरगिल है। तो मुगल चित्रकला चित्रकार का जो नाम है वो क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर बसावन हो जाएंगे। मुगल चित्रकार का नाम क्या हो जाएगा? तो बसावन है, जो क्या है मुगल का चित्रकार है। बाकी जो तो है ये तो सब अलग अलग है, तो बताइएगा तीनों हैं कहाँ से हैं? मौला राम, राजा वर्मा, अमृता शेरगिल, ये तीनों ही बहुत ज़्यादा आसान है। क्वेश्चन नंबर है 66 है, चित्रों में चटक रंगों का प्रयोग किसने किया है? वेरी गुड, ये तो आप लोग ने बहुत बार पढ़ा होगा, यामिनी राय को तो पीछा ही नहीं छोड़ेंगे। तो यहाँ पर बिल्कुल है इसका राइट आंसर आप लोग देखते ही दिखा, जो चटक रंग को बनाने वाले और लोक से लोकगीत लोक कलाकार से संबंधित जो कलाकार हैं वो एक ही कलाकार हैं, इन दोनों से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक चटक रंग, इनकी रंग योजना और एक इनका मतलब विषय, ये दो पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर है 67 है, चित्रों में कितने रस दिखाई देते हैं? अब रस की बात कर रहा है तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पे चित्रों में जो रस दिखाई जाते हैं 9 6 5 10, तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर 9 हो जाएगा। तो 9 रस प्रमुख रूप से दिखाई देते हैं या फिर 9 रस होते हैं। लाल रंग किसका प्रतीक है? तो देखो यहाँ पर मैंने कहा था कि सारे जितने भी स्टूडेंट हैं उसको बहुत अच्छे से याद रखिए कौन सा रंग किसका प्रतीक होता है किसका नहीं होता है, तो यहाँ पर आप लोग उसको जरूर याद रखिएगा। तो यहाँ पे घृणा, प्रेम, शांति, पराक्रम, तो लाल रंग जो है वो किसका प्रतीक हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर आपका प्रतीक है, तो बिल्कुल आपका जो इसका राइट आंसर है वो आपका प्रेम का हो जाएगा। ठीक है, देखो सबसे पहले हम बात करते हैं, देखो देखो लाल रंग जो बात करते हैं, देखो यहाँ पर प्रेम होगा, पराक्रम होगा। देखो यहाँ पर लाल रंग बहुत ज़्यादा है, देखो प्रेम अगर बात करते हैं तो घृणा का भी होता है। अब बहुत सारे स्टूडेंट के मन में चल रहा होगा कि घृणा भी है, लाल रंग जो होता है घृणा भी होता है, प्रेम भाव होती है, क्योंकि जहाँ प्रेम होता है वहाँ घड़ा घृणा भी होती है, ठीक है। क्या होती है, जहाँ प्रेम होता है वहाँ घृणा भी होती है, इसलिए लाल रंग इसका प्रतीक मान लिया जाता है। तो यहाँ पर वैसे इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो यहाँ पर इसको तो बिल्कुल कट कर दो। शांति है यहाँ पर अभी मैंने देखा क्योंकि इसमें पराक्रम भी देखा है, इसको मैंने देखा नहीं। तो यहाँ पर आप लोग इसका जो लाल रंग आप लोग इसका आंसर करिएगा वो आप लोग पराक्रम ही करिएगा, ठीक है, क्योंकि ये इन दोनों से संबंधित हो जाएगा, इसलिए प्रेम और घड़ा घृणा जो है, सॉरी मैं तो घृणा को घड़ा ही बोल रही हूँ, तो प्रेम और घृणा जो है वो दोनों एक से संबंधित हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर ये कट हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल आपका पराक्रम इसका राइट आंसर। शांति तो आपका व्हाइट कलर होता ही है, ठीक है, तो ये चीज़ आप इसको तो हटाइए, बाकी ये दो आप इसका जो राइट आंसर है पराक्रम हो जाएगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर है सिक्सटी नाइन है, अजंता गुफाओं में श्याम जातक किस संख्या की गुफा में चित्रित हैं? तो उन्नीस, सत्ताईस और आपका सत्रह या फिर अठारह। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर हो जाएगा आपका सत्रह हो जाएगा। तो श्याम जातक यहाँ पर किस संख्या की गुफा में चित्रित है, तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर आपका सत्रह हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है सिक्स सेवेंटी है, चित्र दिलवाड़ा मंदिर किसमें बना है? दिलवाड़ा मंदिर किसमें बना है? टेराकोटा, बलुआ पत्थर, मूर्तिकला, संगमरमर मूर्तिकला या फिर प्लास्टर ऑफ सॉरी प्लास्टर मूर्तिकला। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर संगमरमर मूर्ति कला इसका राइट आंसर हो जाएगा। दिलवाड़ा मूर्ति मंदिर है किसमें बना है, तो बिल्कुल यहाँ पर संगमरमर मूर्ति कला में बना है, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है यहाँ पर, ऑप्शन है यहाँ पर महाबलेश्वर, एलोरा, मदुरई या फिर महाबलीपुरम। तो शोर मंदिर है कहाँ पर अवस्थित है, तो सभी लोग जानते हैं इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर महाबलीपुरम इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं question number seventy two. Seventy two कह रहा है कि नई दिल्ली स्थित कौन सा जंतर मंतर किसके द्वारा बनवाया गया? राजा उम्मेद सिंह, राजा माधव राव, राजा सवाई सिंह या फिर राजा पटियाला। तो यहाँ पर इस, जो इसका जो राइट आंसर है, जो नई दिल्ली में जंतर मंतर बनवाया है तो यो ये किसके द्वारा बनवाया गया, तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, राजा सवाई सिंह इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जंतर मंतर किसके द्वारा बनवाया गया है, राजा सवाई सिंह इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी थ्री। क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी थ्री है प्रसिद्ध विश्व प्रसिद्ध पद्मपाणि अवलोकितेश्वर। विश्व प्रसिद्ध कौन सा पद्मपाणि अवलोकितेश्वर का चित्र अजंता की किस गुफा में है? तो गुफा संख्या एक है, गुफा संख्या नौ है, गुफा संख्या सोलह है या फिर गुफा संख्या सत्रह है। तो बताइएगा इसका राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ पर पद्मपाणि अवलोकितेश्वर जो है इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर गुफा संख्या एक है, ठीक है। तो इसका आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा भी होगा।
क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी फोर। सेवेंटी फोर कह रहा है कि भिक्षुक बुद्ध का प्रसिद्ध चित्र अजंता के किस गुफा में है? भिक्षुक बुद्ध है तो ये है आपका ऑप्शन है गुफा संख्या एक है, गुफा संख्या नौ है, या फिर गुफा संख्या सत्रह, या फिर गुफा संख्या सोलह। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है, जो भिक्षुक बुद्ध है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर गुफा संख्या सत्रह इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव। तो ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव की तरफ बढ़ते हैं। सेवेंटी फाइव था ना, हाँ तो सेवेंटी फाइव है। क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी फाइव है, अभ्रंश शैली के चित्रों का विषय क्या है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर ऑप्शन है जैन है, बौद्ध है, ब्राह्मण है या फिर श्रृंगार है। तो यहाँ पर अभ्रंश शैली के चित्रों का जो विषय है वो क्या हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर सभी लोग जानते हैं जैन शैली हो जाएगा, मतलब जैन, जैन इसके चित्रों का विषय था अपभ्रंश शैली का। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 76 की तरफ बढ़ते हैं। राजस्थानी चित्रकला के चित्र हैं, तो राजस्थानी चित्रकला के चित्र हैं तो वो कौन से हैं? लघु चित्र हैं, पोथी चित्र हैं, वॉश चित्र हैं या फिर दीवार चित्र हैं। तो राजस्थानी चित्रकला के चित्र हैं तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? लघु चित्र हो जाएंगे। ठीक है, तो याद रखिएगा राजस्थानी चित्रकला के चित्र हैं तो लघु चित्र हैं। क्वेश्चन नंबर है seventy seven. Question number seventy seven है, दिल्ली का लाल किला जो बनाया गया किसके पुत्र द्वारा? तो यहाँ पे पुत्र द्वारा पूछा गया है, ये नहीं पूछा गया है कि लाल किला यहाँ पर किसने बनाया है, तो यहाँ पर इसके यहाँ पर पुत्र के द्वारा पूछा गया है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो तो बिल्कुल यहाँ पर जहांगीर का पुत्र हो जाएंगे शाहजहां। ठीक है, अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर है, क्योंकि किसका पूछा है, दिल्ली का पूछा है ना। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, सेवेंटी एट पूछ रहा है कि जब पुरुष और नारी ने अपने गौरव का दुरुपयोग किया, मतलब ये किसमें बना है, तो आपका काष्ठ और प्रस्तर में बना है, यानी कि लकड़ी और पत्थर में बना है, ये किसकी रचना है? जब पुरुष और नारी ने अपने गौरव का दुरुपयोग किया, तो यहाँ पर ऑप्शन है आपके अंबादास है, बलबीर सिंह कट है या फिर परमजीत सिंह है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर बलबीर सिंह कट हो जाएंगे। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 79 है, स्वप्नों की व्याख्या किसने करी? तो यहाँ पर आपको बताना है कि स्वप्नों की व्याख्या किसने करी है। तो यहाँ पर ऑप्शन है अरस्तु है, व्हाइट हेड है, सिगमंड फ्रॉइड है या फिर रोजर फ्राई है। तो स्वप्नों की व्याख्या यहाँ पर जो करने वाले जो हैं दार्शनिक हैं जो हैं वो कौन हो जाएंगे? तो बिल्कुल यहाँ पर हो जाएंगे सिगमंड फ्रॉइड हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? सिगमंड फ्रॉइड हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 80 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है कि तैयब मेहता ने इन शहरों में कार्य किया था। तो तैयब मेहता में यहाँ पर किसने शहरों में काम किया था? ऑप्शन है मुंबई मद्रास है, मुंबई आपका बंगलौर है या फिर आपका मुंबई हैदराबाद है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर हो जाएगा आपका मुंबई और दिल्ली में इन्होंने यहाँ पर काम किया था।
अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 81 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 81 है ग्रुप 8090। तो 8090 जो ग्रुप है ये कहाँ गठित हुआ है? मुंबई, कलकत्ता, पटना या फिर बड़ौदा? तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बताइएगा, सभी स्टूडेंट आंसर दीजिएगा। देखो ये जो है आपके क्वेश्चन बहुत ये है, आप लोग का देखो एक भी क्वेश्चन मैंने रिपीट नहीं कराया है, आपको पता है PRACTICE_SET का अभी एक भी रिपीट नहीं हुआ है। तो यहाँ पर जितने भी आपको जो MOCK TEST चल रहे हैं तो आप लोग उसको डेली करिए, बहुत अच्छे से करिएगा। जो जो डेली वो करते ही हैं, MOCK TEST करते ही हैं, उनको तो पता ही होगा कि आप लोग का अभी रिपीटेड एक भी नहीं है। तो उसको बहुत अच्छे से करिएगा। आप लोग को जो बुक करा रही हूँ बहुत अच्छा सा उसको करिएगा, आपको बहुत अच्छे हैं, नेट लेवल का क्वेश्चन है तो। और आप लोग भी जानते हैं कि नेट लेवल के क्वेश्चन आते ही आते हैं आपके टीजीटी एग्जाम में। ये मत सोचिए कि वो हायर वाला है तो यार नहीं आएगा, आपका आएगा ज़रूर, ठीक है। तो उसको आप लोग ज़रूर अच्छे से करिएगा। तो यहाँ पर है इसका जो राइट आंसर बिल्कुल बड़ौदा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 82 की तरफ बढ़ते हैं। वह प्रसिद्ध मूर्तिकार कौन था? वह प्रसिद्ध मूर्तिकार कौन था जो अपनी जली जलाई लकड़ी को मूर्तिकला के लिए जाना जाता है? ये तो आप लोगों ने देखते ही। यहाँ पे ऑप्शन है बलबीर सिंह कट है, शंकु चौधरी है, जे राम पटेल हैं। तो यहाँ पे तीन ही ऑप्शन में से चलिए आंसर दीजिएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा ही होगा, तो बिल्कुल यहाँ पर जे राम पटेल हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 83 है through the eyes of an artist ये फिल्म किसने बनाई? ए रामचंद्रन, एम एफ हुसैन या फिर आई ए एस हॉज जो है या फिर ज्योति भट्ट। तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा है? तो बिल्कुल इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? एम एफ हुसैन हो जाएगा। ये भी आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा होगा। तो अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 84 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 84 कह रहा है कि राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा में रखी लेबर एट वर्क मूर्ति किसकी बनाई हुई है? तो शर्बरी राय चौधरी हैं, शंकु चौधरी हैं या फिर डीपी राय चौधरी हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर आपका डीपी राय चौधरी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है 85। 85 है प्रसिद्ध समकालीन जो है यानी कि आधुनिक भारतीय छापा चित्र देवी जो बनाया है वो किसके द्वारा बनाया गया है? तो यहाँ पर ऑप्शन है नंदलाल बोस है, अनुपम सूद है या फिर ज्योति भट्ट हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर ज्योति भट्ट इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बढ़ते हैं 86 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 86 है सिंधु घाटी से प्राप्त अलंकृत मृद भांडों पर बने अलंकरण आकारों में बने हैं, ज्यामिति, प्राकृतिक या फिर अमूर्त। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर ज्यामितीय हो जाएगा, ठीक है। जो मृद भांडों पर बने अलंकरण का आकार कैसा है? ज्यामितीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 87 है। 87 कह रहा है यहाँ पर, 87 कह रहा है कि भारत सरकार ने वर्ष 2007 में, भारत सरकार ने 2007 में एक प्रसिद्ध छापा कलाकार को मरणोपरांत पद्म भूषण उपाधि से अलंकृत किया गया था, निम्नलिखित में से उसका नाम बताइएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन है मकबूल फिदा हुसैन है, सोमनाथ होर है या फिर राम किंकर बैज है। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? सोमनाथ होर हो जाएंगे। ये भी आपने बहुत बार पढ़ा होगा। तो I think मुझे लगता है कि आप लोग की बहुत अच्छी प्रैक्टिस भी हो गई, क्योंकि आप लोग के जो क्वेश्चंस है ना, तो अधिकतर जो है ये तो है कि आप लोग का कम से कम सेवेंटी परसेंट तो आपका जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो ज़रूर मिलेंगे। बाकी आप लोग आप लोग थ्योरी ज़रूर पढ़ते रहिएगा। कुछ दिन से क्लासेस बंद हो गई हैं, लेकिन आपका कुछ बात नहीं, कोई बात नहीं, लेकिन आपको जो भी है थ्योरी बहुत अच्छा मैटर मिल जाए मिल जाएगा। तो भी फेस्टिवल की वजह से आपको पता है कि यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई थी। चलिए तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 88 की बात करते हैं। 88 क्वेश्चन कह रहा है कि मुगल शैली का चित्रकार अबुल हसन द्वारा बनाए गए लघु चित्रों का शीर्षक बताना है। शाहजहां ताजमहल को देखते हुए, शाह जहांगीर मेडोना का चित्र लेते हुए, या फिर दारा शिकोह की बारात है, या फिर आपका एक ऑप्शन और भी दिखा दिखा देते हैं, बाबर सोन नदी पार करते हुए। तो यहाँ पर चार हैं, तो चलो आप कोई बात नहीं, तीन ही बता दो। को मुगल शैली के चित्रकार का जो अबुल हसन द्वारा बनाए गए लघु चित्रों का जो शीर्षक था वो कौन सा था? तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर जहांगीर मैडोना का चित्र लेते हुए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसका कौन सा हो जाएगा? जहांगीर मैडोना का चित्र लेते हुए। क्वेश्चन नंबर है 89। क्वेश्चन नंबर 89 कह रहा है कि अजंता की गुफा क्रमांक कौन सा है? 26 में बनी जो है आपका है महापरिनिर्वाण मूर्ति बुद्ध के जीवन के किस घटना से संबंधित है? जन्म है, विवाह है, या फिर घर छोड़कर जाना है, या फिर मृत्यु है? तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? ठीक है, बताइएगा, या फिर मृत्यु। तो यहाँ पर चारों ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे। तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पर क्या कह रहा है कि महापरिनिर्वाण जो है यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स में बनी महापरिनिर्वाण जो मूर्ति है बुद्ध के जीवन के, तो महापरिनिर्वाण का जो प्रतीक होता है वो आपका यहाँ पर किससे है? तो यहाँ पर इसका मृत्यु हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी है, मुगल लघु चित्र शैली का क्षेत्रीय रूप प्रांतीय मुगल अवध वर्तमान के स्थान से संबंध रखता है। तो यहाँ पर है अयोध्या है, आगरा है, दिल्ली है या फिर लखनऊ है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर लखनऊ हो जाएगा। ठीक है, तो याद रखिएगा। तो मुगल लघु चित्र शैली का क्षेत्रीय रूप प्रांतीय मुगल मुगल जो है अवध वर्तमान के स्थान से संबंध रखता है, तो याद रखिएगा लखनऊ हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है 91 है। 91 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सचित्र ग्रंथ जो है प्रारंभिक मुगल शैली का है? तो ये आपको बताना है। शाहनामा ए फिरदौसी है, दास्तान अमीर हमजा है, गुलिस्तान ए सादी है या फिर रमज़ानामा है। तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर हो जाएगा दास्तान ए अमीर हमजा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा चित्र ग्रंथ प्रारंभिक मुगल शैली का है? तो दास्तान ए अमीर हमजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92 है
शिव का विषपान, शिव का विषपान नामक जो कृति है किसने चित्रित किया है, ये आपको बताना है। रविशंकर रावल हैं, कल्याण सेन है, नंदलाल बोस हैं या फिर अमृता शेरगिल हैं। इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर नंदलाल बोस हो जाएंगे। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 93। देखो जितना भी आपको क्वेश्चन दिया जा रहा है 125 का टारगेट बना के रखो, तो आपको भी पता है कि यहाँ पर 125 आपको क्वेश्चन करने ही करने हैं, चाहे आप उसको बाद में करें चाहे आप उसको, लेकिन करें ही इसको। डेली का एक भी दिन स्किप नहीं करना है, आपको डेली पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर 93 है, भारतीय कला में जो हर्मिका शब्द किस विधा से जुड़ा है? मूर्तिकला, चित्रकला, छापा चित्रण या फिर स्तूप स्थापत्य। तो ये भी आप लोग सभी जानते हैं कि यहाँ पे जो हर्मिका शब्द जो जुड़ा है वो किससे जुड़ा है, तो बिल्कुल यहाँ पर स्तूप स्थापत्य होता है, ठीक है। तो कौन सा हो जाएगा? स्तूप स्थापत्य। क्वेश्चन नंबर है 94 है, किसी चित्रकार ने आद्य आद्य बिंदु को लेकर चित्रण किया है? Tyeb Mehta ji are Santosh, M F Husain या फिर एस एच रजा है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो बिल्कुल कौन सा हो जाएगा? एस एच रजा हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर है 95 है, बीजापुर गोलकुंडा चित्रशैली के, के मतलब जो है चित्र बीजापुर गोलकुंडा चित्रशैली इसके एक अंग रूप में जानी जाती है, यानी कि बीजापुर की बात कर रहा है। तो बीजापुर जो है, बीजापुर गोलकुंडा चित्रशैली इसके एक अंग के रूप में जानी जाती है, वो कौन सी शैली है, तो ये आपको बताना है। तो यहाँ पर ऑप्शन है मुगल शैली है, राजस्थान शैली है या फिर पहाड़ी शैली है या फिर दक्कन शैली है। तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ पर सभी लोग देख रहे होंगे, तो बिल्कुल यहाँ पर दक्कन शैली हो जाएगा। इसका जो राइट आंसर कौन सा है? दक्कन शैली। क्वेश्चन नंबर है 96 है, शिला मुद्रण का आविष्कार किसने किया है? तो यहाँ पर ऑप्शन है जॉन सैनेफेल्डर है, जॉन कैक्सटन है, जॉन गुटेनबर्ग है या फिर कोसो कोसोलन है। तो ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ पर शिला मुद्रण का आविष्कार किसने किया है? तो बिल्कुल यहाँ पर जॉन सैलेफेंडर ने किया है। क्वेश्चन नंबर 97 है, गीत गोविंद का नामक ग्रंथ के रचनाकार कौन है? सूरदास, कालिदास, तुलसीदास या फिर जयदेव। तो गीत गोविंद के यहाँ पे नामक ग्रंथ के रचनाकार हैं, तो बिल्कुल यहाँ पर कौन हो जाएंगे? तो बिल्कुल यहाँ पर जयदेव हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 97, 98 है, चित्त प्रसाद 97, 98। क्वेश्चन नंबर है, चित्त प्रसाद है किसके लिए जाने जाते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे चित्र प्रसाद जो जाने जाते हैं वो वुडकोट, वुडकट, लीनोकट, एचिंग या फिर मैसोटिंट। तो यहाँ पर सभी लोग ने पढ़ रखा होगा कि चित्र चित्र प्रसाद हैं तो किसके लिए जाने माने कलाकार हैं, तो बिल्कुल यहाँ पर लीनोकट के लिए हो जाएंगे, ठीक है। किसके लिए हो जाएंगे? लीनोकट के लिए हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर है 99 है, सबसे बड़ा स्तूप कहाँ स्थित है? तो बोध गया, सांची, कार्ले या फिर भरहुत, तो ये आपको बताना है। तो सबसे बड़ा जो स्तूप की बात कर रहा है, यहाँ पर गुफाएं की बात नहीं कर रहा है, तो यहाँ पर गुफाएं तो एक मिनट, तो यहाँ पर गुफाएं की बात नहीं कर रहा है, ये तो आपकी गुफाएं हैं। तो यहाँ पर सांची स्तूप इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे बड़ा स्तूप कहाँ स्थित है? वैसे कार्ले में भी स्तूप है, देखो आप लोगों ने शॉर्ट्स में ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो मैंने शॉर्ट्स भी अपलोड, अपलोड किया है, तो सभी लोग शॉर्ट्स भी ज़रूर देखिएगा। मैंने देखो भाजा, कार्ले सब आपको कराया है, बोध गया, सांची, भरहुत स्तूप सब कराया, आप लोग सब देखिएगा। अमरावती स्तूप भी देखिएगा, मैंने जितने भी स्तूप भी कराए हैं और विद पिक्चर्स के साथ कराए हैं। पिक्चर्स के साथ आप लोग देखेंगे, जब उसको देखेंगे अच्छे से दो तीन बार उसको देखेंगे तो मुझे लगता है कि आप लोग को बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो आप लोग अपडेट रहा करें शॉर्ट्स से, तो डेली अपडेट रहा करें। ये आपको एग्ज़ाम तक, एग्ज़ाम तक क्या लाइफ टाइम आप लोग को शॉर्ट्स मिलते रहेंगे, हमेशा मिलता रहेगा, नए नए चीज़ों के बारे में मिलता रहेगा, नया नया मैटर मिलता रहेगा। बस ये है आप लोग अपडेट रहें, रेगुलरिटी बनाएं, बस आपको ये ज़रूर मतलब याद रखना है। क्वेश्चन नंबर आप लोग फाइनली हंड्रेड तक क्वेश्चन आ गए हैं। तो हंड्रेड क्वेश्चन है आपका, भारत में प्राचीनतम गुफा मंदिर को किसके, किसको समर्पित किया गया था? बौद्धों को, जैन को या फिर आपका हिंदुओं को? तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर बौद्धों को हो जाएगा। जो भारत के प्राचीनतम गुफा मंदिर को किसको समर्पित किया गया? तो बौद्धों को, याद रखिएगा। चौथा ऑप्शन, ऑप्शन था इस्लाम को, तो ये तो आपको पता ही, वैसे तीन ऑप्शन में से दे दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर मार्तंड मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो बताइएगा, ये भी आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा है, तो जल्दी से बताइएगा मार्तंड मंदिर। मैंने इस पर आप पर इस पर भी शॉर्ट्स कराया है, तो शॉर्ट्स आप लोग तो डेली देखते रहिएगा, डेली देखते रहिएगा, आपको हमेशा कुछ ना कुछ तो ज़रूर मिलेगा, मेरे चैनल से तो ज़रूर मिलना ही मिलना है, ठीक है। आप लोग का टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं होगा, आप लोग को बहुत नॉलेज मिलेगी। बस ये है रेगुलरिटी बना के रखें बस। तो बिल्कुल यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है आपका कश्मीर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 102 है, दशावतार गुफा जो है मंदिर, दशावतार गुफा मंदिर है ये कहाँ पर स्थित है? दशावतार मंदिर सित्तनवासन बाग, एलोरा या फिर अजंता। तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर दशावतार गुफा मंदिर कहाँ पर है? तो बिल्कुल आपका एलोरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब हम पढ़ते, अब हम बढ़ते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 103। क्वेश्चन नंबर 103 कह रहा है कि निम्नलिखित राजाओं में से किसी एक के शैली, निम्नलिखित राजाओं में से किसी एक के शैली व शासन में गांधार शैली का विकास हुआ, गुप्त, कुषाण या फिर शुंग। तो चलिए यहाँ पर तीन ही ऑप्शन से चलिए आंसर दीजिएगा। तो यहाँ पर इसका है, तो सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर एक ही शैली है, यहाँ पर शैली व शासनकाल में गांधार शैली का जो विकास हुआ है वो बिल्कुल यहाँ पर कुषाण इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है 104 की बात करते हैं, प्राचीनतम राजस्थानी शैली या फिर स्कूल कौन सा है? किशनगढ़, कोटा, बूंदी या फिर मेवाड़। तो यहाँ पे राजस्थानी शैली का यहाँ पर पूछा है, जो प्राचीनतम जो है राजस्थानी शैली का वो कौन सा है? तो ये आपको बताना है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो बिल्कुल आपका मेवाड़ हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है 105 है, पांडुलिपि चित्रण के लिए प्राचीनतम माध्यम क्या था? नारियल का पत्ता, पीपल का पत्ता, ताड़ का पत्ता या फिर कागज। तो सभी लोग जानते हैं कि जो पांडुलिपि चित्रण के लिए, जो पांडुलिपि चित्रण के लिए यहाँ पर जो प्राचीनतम माध्यम था, माध्यम था वो क्या था? तो बिल्कुल यहाँ पर हो जाएगा ताड़ का पत्ता या पाम लीफ। क्वेश्चन नंबर 106 कह रहा है कि स्तूप के भागों का शीर्ष से सही क्रम का ज्ञात करें। तो यहाँ पे, यहाँ पर ये तो आप लोग को मैंने पूरा पिक्चर्स के साथ बहुत अच्छे से पढ़ाया है, तो आप लोगों ने ये पढ़ा भी होगा। तो स्तूप के भागों का यहाँ पे शीर्षक का सही क्रम आपको ज्ञात करना है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल पहले छत्रावली हो जाएगा, फिर हर्मिका, फिर अंड, फिर ये आपका वेदिका। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका कौन सा हो जाएगा? फर्स्ट वाला इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 107 है, रस मंजरी श्रृंखला जो बनी है संबंध किसी श्रृंखला के साथ है? तो जम्मू, बसोहली, कांगड़ा या फिर मांडू। तो बताइएगा इसको आंसर बताइएगा, रस मंजरी श्रृंखला का संबंध किस श्रृंखला से है? तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर बसोहली इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? बसोहली इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 108 की तरफ। किस ब्रॉन्ज मूर्ति में प्रसिद्ध मूर्तिकार रौंदा जो है प्रभावित हुआ था? तो रौंदा है या फिर रॉडिन भी बोल सकते हैं। तो डांसिंग गर्ल है, बुद्ध है, नटराज है या फिर कृष्ण है। तो बताइएगा कि कौन सा मूर्तिकार है जो रौंदा से प्रभावित हुआ? तो बताइएगा कौन सी मूर्ति से प्रसिद्ध मूर्तिकार रौंदा प्रभावित हुआ था? तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर नटराज की जो मूर्ति है, ठीक है, किसकी है? नटराज की जो मूर्ति है वो प्रसिद्ध मूर्तिकार रौंदा इससे प्रभावित हुए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर है 109। 109 कह रहा है कि एलिफेंटा गुफाओं में महाराष्ट्र को लगभग सदी में बनाया गया था, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर है ऑप्शन है पांचवी से आठवीं है, यहाँ पर पहली तीसरी शताब्दी है या फिर आठवीं से ग्यारहवीं है। तो यहाँ पर सभी लोग जानते हैं इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर पांचवी से आठवीं शताब्दी ईस्वी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 110 की बात करते हैं। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में कितने रंग होते हैं? तो भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में कितने रंग होते हैं? चार, तीन, दो या फिर पांच? तो ये आपको बताना है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो सभी लोग जानते हैं जो यहाँ पे राष्ट्रीय ध्वज में कितने रंग होते हैं। एक मिनट, राष्ट्रीय ध्वज में यहाँ पर कितने रंग होते हैं, ठीक है। अगर प्रमुख रूप से बात बताते हैं, प्रमुख रूप में यहाँ पर किसके रंगों की बात करते हैं तो यहाँ पर तीन ही रंग होते हैं, चार नहीं, ठीक है। अब आप लोग सोचेंगे कि यहाँ पर ब्लू कलर होता है, यहाँ पे हमारे भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में यहाँ पर तीन ही कलर माने गए हैं, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर तीन कलर उसको याद रखिएगा, चार कलर नहीं याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर बात करते हैं, यहाँ पर 111 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर है तो याद रखिएगा, ठीक है, इसीलिए यहाँ पर तीन रंगा है तो तिरंगा इसीलिए कहते हैं। क्वेश्चन नंबर है 111 कह रहा है कि सांची स्तूप में किस लिपि किसमें संदेश खुदा हुआ है, ब्राह्मी, देवनागरी, कीलाक्षर या फिर खरोष्ठी। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर ब्राह्मी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सांची स्तूप पर किस लिपि में संदेश खुदा हुआ है, तो बिल्कुल यहाँ पर ब्राह्मी लिपि में खुदा हुआ है संदेश, ठीक है। क्वेश्चन नंबर है 112। 112 क्या है, निम्नलिखित में से किसमें धसे क्षेत्र से किसी क्षेत्र, निम्नलिखित में से किसमें धसे क्षेत्र से मुद्रण किया जाता है, तो ये आपको बताना है कि किसमें धसे क्षेत्र से मुद्रण किया जाता है, वुडकट, इंटाग्लियो, लिथोग्राफ या फिर ऑफसेट प्रिंटिंग। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर इंटाग्लियो इसका राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिए क्योंकि इसमें धसे हुए इंटाग्लियो है ना, इंटैग्लियो मतलब क्या होता है, अंतः सतह होता है, ठीक है, इसको याद रखिए अंतः सतह। तो ये चीज़ होता है इसमें, इसलिए बता देती हूँ कि आप लोग को हर बार समझाती जाऊँ तो आप लोग को ये चीज़ पॉइंट क्लियर हो जाए। धसे क्षेत्र का मतलब क्या है आपका इंटाग्लियो, इंटाग्लियो मतलब अंतः सतह, अंदर की छपाई करी जाती है इसमें इंटाग्लियो में। क्वेश्चन नंबर है 113 कह रहा है कि शव, शव जो है ये किसका वाहन है, चामुंडा, सरस्वती, पार्वती या फिर दुर्गा। तो बताइएगा यहाँ पर शव है किसका वाहन है, तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर हो जाएगा चामुंडा हो जाएगा, ठीक है। तो चामुंडा यहाँ पर किसका वाहन हो जाएगा, चामुंडा का शव हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 114 कह रहा है कि सांची महास्तूप, सांची महास्तूप के तोरण और बड़े बड़ेरी के आगे और पीछे बेसांतर जातक कथा चित्रित है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर ऑप्शन है, हम्म देखो सांची स्तूप में मैंने आपको ये भी करवाया था, जितने भी तोरण द्वार हैं, पश्चिमी तोरण द्वार है, मध्य जो है, ये सब मैंने आपको कराया है। तो यहाँ पर आपको जब मैंने पढ़ाया था तब मैंने बताया था। तो सांची स्तूप के यहाँ पर किस तोरण और बड़ेरा के आगे और पीछे बेसांतर जातक कथा चित्रित है, तो यहाँ पर कौन सा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर उत्तर तोरण द्वार निचली बड़ेरी, ठीक है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 115 है, बौद्ध प्रतिमा लक्षण निम्न में से किसे दर्शाता है, तो बौद्ध प्रतिमा लक्षण निम्न में से किसे दर्शाता है, बुद्ध की प्रतिमा मुद्राएं, जातक कथाएं, बुद्ध की पौराणिक संकल्पनाएं या फिर बुद्ध के खड़ी की स्थिति की मुद्राएं। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट आंसर है आपका बुद्ध की पौराणिक संकल्पनाएं, ठीक है। तो यहाँ पे बुद्ध की पौराणिक संकल्पनाएं इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर है 116 कह रहा है कि स्फोमैतो, स्फोमैतो है या फिर स्फोमैतो जो है, ठीक है, तो किसकी तकनीक है, चित्रकारी, मूर्तिकला, अप्लाइड कला या फिर छापा कला। तो यहाँ पे सभी लोग जानते हैं जो स्फोमैतो होता है वो क्या होता है, तो बिल्कुल यहाँ पर हो जाएगा चित्रकारी हो जाएगा, ठीक है। स्फोमैतो आपको किससे होता है, चित्रकारी से संबंधित होता है। क्वेश्चन नंबर है एक स्फोमैतो होता है, एक सिग्रोफिटो भी होता है, धूली मजा सिग्रोफिटो होता है, ये उसकी इटली की देन होती है, इसमें इंग्रेविंग करके जो बनाया जाता है, ठीक है, वो अलग है, आपका स्फोमैतो अलग है, ठीक है, वो चित्रकारी से मतलब होता है स्फोमैते, जिसमें आपका लाइनिंग को ब्लर कर दिया जाता है, वो स्फोमैतो होता है। क्वेश्चन नंबर है 117 कह रहा है कि कौनते या कांते जो रेखा चित्र तकनीक का आविष्कार हुआ, भारत, फ्रांस या फिर श्रीलंका या फिर पोलैंड। तो यहाँ पर जो कौनते हैं, यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर फ्रांस हो जाएगा। कौनते जो रेखा चित्र तकनीक का आविष्कार हुआ, तो बिल्कुल यहाँ पर फ्रांस इसका राइट आंसर है। हम्म क्वेश्चन नंबर 118 कह रहा है कि द केस, आपकी बस क्लास फिनिश होने वाली है, बस थोड़ा सा है, बस टारगेट बना के रखिए। मैं तो आप लोग को हिम्मत दे रही हूँ कि बस आप लोग हिम्मत बनाइए कि 125 टारगेट बना के रखना है कि करना है तो करना है, ठीक है। ये आप लोग तो डेली रखा करें कि हाँ 125 का प्रैक्टिस सेट करें और थ्योरी पढ़ें। देखो आपका कैसे सिलेक्शन नहीं होता है, आपको सिलेक्शन पक्का होगा, 100% सिलेक्शन होगा। अगर आप लोग ने ये दो तीन चीज़ें फॉलो कर लिया तो आप लोग का हमेशा सिलेक्शन, हमेशा क्या मतलब हर एग्जाम में सिलेक्शन हो जाएगा, जो भी एग्जाम देंगे। The case किसकी कलाकृति है, ये तो देखो आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा होगा, इवन पिक्चर भी देखी है, इवन मैंने पूरा करवाया है, पूरा द किस पर करवाया है, पूरी पिक्चर बताई है कि आपको कौन कौन से किस किस कलाकार ने बनाई है और कौन से सन में बनाई है, पूरा फुल डिटेल्स में दिया है, ठीक है। तो आप लोग इसको ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे शॉर्ट्स शॉर्ट्स तो आप लोग हमेशा अपडेट रहा करें। तो बिल्कुल यहाँ पर गुस्ताव क्लिम्ट की है द किस, ठीक है, और किसकी किस है द किस, बताइएगा कमेंट में। बृहद कलाकोश के लेखक कौन है? ज्योतिष जोशी है, रूपनारायण बाथम है, या फिर शेखर सेन है, या फिर विनोद भारद्वाज हैं। तो बृहद कलाकोश के लेखक कौन हो जाएंगे? तो यहाँ पर तो बिल्कुल यहाँ पे देखो पुस्तक की भी मैंने सीरीज कराई है, आप लोग उसको जरूर देखिएगा, पुस्तक की सीरीज बनाइएगा, पूरा उसको लिखिएगा, नोट डाउन करिएगा और उसको लर्न करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर आपका विनोद भारद्वाज हो जाएंगे बृहद कलाकोश के लेखक। क्वेश्चन नंबर है 120 की बात करते हैं। कंपनी चित्रकला, जो कंपनी चित्रकला जो है किन शैलियों के सम्मेलन का परिणाम है? तो बताइएगा। ऑप्शन है आपके यहाँ पर कि भारतीय और चीनी कला, भारतीय और यूरोपीय कला, भारतीय और फारसी कला, या फिर भारतीय और थाई कला। तो यहाँ पे कंपनी चित्रकला किन शैलियों के सम्मेलन का परिणाम है? तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? भारतीय और यूरोपीय कला इसका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? भारतीय और यूरोपीय कला है जिसमें कंपनी चित्र शैली का यहाँ पर सम्मिश्रण मिलता है। क्वेश्चन नंबर है 121, एचिंग प्रक्रिया, जो एचिंग है करी जाती है, इसका प्रक्रिया प्रयोग किसमें नहीं होता है? लिथोग्राफ, वुडकट, इंटैग्लियो या फिर ऑफसेट में। तो यहाँ पे सभी लोग जानते हैं जो एचिंग जो करी करवाई जाती है वो किसमें प्रयोग नहीं होता है? तो याद रखिएगा वो होता है वुड कट में होता है। एचिंग प्रक्रिया का प्रयोग किसमें नहीं होता है? तो याद रखिएगा वुड कट में नहीं होता है। लकड़ी पर एचिंग का कोई यूज नहीं होता है, लकड़ी को कोई भी फर्क पड़ेगा भी नहीं, तो लकड़ी तो आराम से साफ हो जाएगी, बस ये है।
बाकी ये है इसमें एचिंग का यानी कि अम्लांकन, एसिड अटैक। क्वेश्चन नंबर है 122 कह रहा है हिंडोला महल कहाँ है? हिंडोला महल भी आप लोगों ने पढ़ा होगा बहुत बार, तो बताइएगा इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? हिंडोला महल, अच्छा हिंडोला महल है ये पूछ रहा है, महल है, सभागार है या फिर दरबार है या फिर हमाम है? तो यहाँ पे एक हिंडोला महल जो है कोई महल नहीं है, ये क्या है? एक सभागार है, ठीक है, क्या है? सभागार। क्वेश्चन नंबर 123 कह रहा है कि लोथल किस रूप में प्रसिद्ध है? प्राक मौर्य स्थल है, एकेडमिक सिटी ऑफ ट्रेसेस है या फिर हड़प्पा बंदरगाह या फिर बौद्ध स्तूप है। तो यहाँ पे सभी लोग जानते हैं, यहाँ पर जो इसका राइट आंसर हो जाएगा लोथल, लोथल किस रूप में प्रसिद्ध है? तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है हड़प्पा बंदरगाह। बंदरगाह मतलब यहाँ पर आयात निर्यात होता था, ठीक है, एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट होता था यहाँ पर, इससे ये पता लगता है लोथल, क्योंकि लोथल में कारखाने भी थे। क्वेश्चन नंबर है 124, 124 का है शिल्पकार जो है गोंजालेस, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो यहाँ पर शिल्पकार गोंजालेस निम्न में से किसके साथ कार्य करते थे? मातिस, हेनरी मूर है या फिर पिकासो है। तो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर पिकासो हो जाएंगे। शिल्पकार गोंजालेस निम्न में से किसके साथ कार्य किया है? याद रखिएगा पिकासो है। क्वेश्चन नंबर है 125, निम्न में से कलमकारी जो कला है एक प्रकार का नहीं है। तो ये आपको बताना है कि निम्न में कलमकारी कला एक प्रकार का नहीं है। मासुली टी पट्टनम है, श्रीकालाहस्ती है, कांचीपुरम है, करूपर है। तो इसका जो है वो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर कांचीपुरम हो जाएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा कलमकारी कला का एक प्रकार नहीं है, तो बिल्कुल यहाँ पर हो जाएगा आपका, सॉरी कांचीपुरम इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कौन सा हो जाएगा? कांचीपुरम। कलमकारी कला का एक प्रकार नहीं है तो कांचीपुरम नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर तो आपकी क्लास फिनिश हो गई। जो भी आपको क्वेश्चन में डाउट है, आपको लगता है कि डाउट है, मैंने आप लोग को पहले भी कहा था कि अगर जो भी कंफ्यूजन है कि ये समझ में नहीं भी आ रहा है कि कुछ भी है, आप देखो मेरे पास कांटेक्ट नंबर है, सभी के पास है, तो आप लोग उसको कमेंट करके तुरंत उसे बताएं, तुरंत बताया जाए, उसको मैं पूरा डिटेल्स में आपको बताऊंगी पूरा, चाहे आपके कितने भी स्टूडेंट के मैसेज हो सबका रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। मैं करती भी हूँ, बहुत सारे स्टूडेंट के आते भी हैं मैसेज, मैं ज़रूर रिप्लाई करती हूँ। ऐसा नहीं है कि किसी का मैसेज इग्नोर करती हूँ, मैं हमेशा मैसेज करती हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट के आते हैं, मैं किसी का भी नहीं, बहुत सारे स्टूडेंट के आते हैं, ऐसा नहीं है कि मतलब बहुत सारे हो गए तो नहीं है, अरे कोई बात नहीं, 10 15 20 मिनट लगेंगे, आधा घंटा लगेगा ज़्यादा से ज़्यादा, सबका रिप्लाई कर देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई भी क्वेश्चन में डाउट है, कंफ्यूजन है, आप लोग मुझे तुरंत बताएं, आपका सोल्यूशन तुरंत निकाला जाएगा, ठीक है। और वो भी डिटेल्स के साथ निकाला जाएगा ताकि आपको दोबारा ये प्रॉब्लम किसी और क्वेश्चन में ना होए, ठीक है। तो चलिए, तो आपकी क्लास यहीं पर ख़त्म होती है। बाकी सभी को
यहीं पर मतलब सभी क्या, सभी को जो है हैप्पी दिवाली। आज तो वो मुझे तो आज क्लास लगाने का मन भी नहीं था, मैंने कहा दोपहर में तो क्या है सभी लोग फ्री होंगे, सब लोग को तो क्या है, बस मुझे तो क्या है, मुझे तो, मुझे भी फ्री होती हूँ मैं, मुझे तो कोई घर में काम ही नहीं करना <laughs> पड़ता है, मैं तो कहीं भी, तो यहाँ पर बाकी तो बहुत सारे स्टूडेंट को काम होगा, तो आज बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं कर पाते हैं, चलिए कोई बात नहीं, लेकिन सब लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग बस ये है सबसे पहले अपनी पढ़ाई को प्रायोरिटी दे। दीपावली तो हमेशा होती रहेगी, होली भी होती रहेगी, सब फेस्टिवल आते रहेंगे, बहुत सारे हैं फेस्टिवल आते रहेंगे, ठीक है। तो आप लोग कोशिश करिए, करा करिए सारे स्टूडेंट कि आप लोग पढ़ाई को लेके बिल्कुल एकदम सीरियस रहें। एग्ज़ाम होता है, एग्ज़ाम तो कभी भी हो जाता है, बस सिलेक्शन लेना है। आपके पास इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ये आपके लोग के उसमें है। देखो आप लोग को भी जानते हैं कोई भी मेरिट नहीं मतलब मेरिट बेस पर होना है। यहाँ पे क्या किस बेस पर होना है, मेरिट बेस पर होना है। अगर आप लोग ने मेरिट में नंबर लेते आते, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप लोग सिलेक्शन लेना चाहते हैं या नहीं, क्योंकि अब आप लोग के अंदर है, क्योंकि इसमें इंटरव्यू तो है नहीं, तो यहाँ पे इंटरव्यू का तो कोई सीन है नहीं। तो आप लोग तो मुझे लगता है कि अब बस आप लोग का ही है कि आप लोग को कौन सिलेक्शन मतलब दिला सकता है, ये आप लोग पर डिपेंड करता है कि आप लोग क्या कैसा सिलेक्शन चाहते हैं, ठीक है। तो चलिए आपकी क्लास यहीं पर फिनिश होती है। तो बाकी आप लोग नेट का भी एग्ज़ाम के लिए बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे थे, मैं जल्दी से कोशिश करती हूँ, बाकी तो बहुत सारे स्टूडेंट का एग्ज़ाम भी होने वाला है, तो चलो मैं बिल्कुल जैसे ही घर पहुंचकर तुरंत करती हूँ, आपकी लाइव क्लास भी स्टार्ट करती हूँ, बहुत बेस्ट क्लास स्टार्ट करती हूँ नेट की भी, दृश्य कला की, ठीक है। बस दो दिन, दो तीन दिन और वेट कर लीजिए, फिर आपकी दो तीन दिन बाद इतनी अच्छी क्लास चलाऊंगी कि आप लोग का बहुत अच्छी तैयारी करा दूंगी। इतना है कि हाँ सिलेक्शन हो जाएगा जितना पढ़ लेंगे। मैं आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी याद करवा दूंगी कि जितना मैं बताऊं उसको लर्न ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो आपकी चलिए यहाँ पर क्लास फिनिश होती है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट जो है, ठीक है, नेक्स्ट डे, ओके। बाकी सभी को again happy Diwali all of you, okay, again thank you.